विनोद, इतने सालों से आप भी राजनीति को कवर कर रहे हैं, संसद जा रहे हैं। मैं राजनीति का सवाल नहीं पूछ रहा हूं, लोकतंत्र की जो ये तस्वीर देख रहे हैं, आपके जहन में आज क्या ख्याल आए?
देखिए, हमारे पूर्व वक्ताओं ने जो बातें कही मैं थोड़ा सा उसमें अपनी बात जोड़ूंगा। आज उत्सव तंत्र ज़्यादा दिखाई पड़ा, लोकतंत्र कम दिखाई पड़ा।
हम्म
इसलिए कि जैसा हम सब जानते हैं कि आपने कहा कि एक लाइन का अगर सवाल पूछा जाए कि लोकतंत्र और तानाशाही में क्या फ़र्क है, तो उसका एक लाइन का जवाब है कि तानाशाही में विपक्ष नहीं होता है और लोकतंत्र में विपक्ष और सत्ता पक्ष दोनों होते हैं।
हम्म हम्म
अब समस्या बार बार ये आती है कि आप विपक्ष को ये नहीं करना चाहिए था। हम मैं भी सहमत हूँ कि विपक्ष को आरजेडी को ट्वीट नहीं करना चाहिए था, लेकिन फिर सवाल ये है कि नौबत क्यों आई?
हम्म हम्म
आपको कारण भी जानना पड़ेगा ना। जिम्मेदारी हमेशा बड़े की होती है कि वो किसी भी कार्यक्रम को बहुत बेहतर तरीके से इस तरह से बनाए कि विवाद रहित हो, वो परिवार हो या देश हो। सरकार ने कितना रीच आउट किया विपक्ष को, ये मैं जानना चाहता हूं। विपक्ष के नेता मल्लिकार्जुन खड़गे राज्यसभा में है, लोकसभा में तो कोई है नहीं। उनका यह कहना है कि उनको संसद भवन दिखाया तक नहीं किया।
हम्म
बेहतर होता अगर विपक्ष के सारे नेताओं को लेकर के प्रधानमंत्री जी उद्घाटन से पहले एक बार संसद भवन का पूरा निरीक्षण करवाते, उसके बाद उनके साथ बैठ के एक ऐसा प्रारूप कार्यक्रम बनाया जाता जिसमें राष्ट्रपति भी होती, उपराष्ट्रपति भी होते, प्रधानमंत्री भी होते, तीनों मिलकर इस कार्यक्रम को संपन्न करते, स्पीकर भी होते और विपक्ष के नेता भी होते।
हम्म।
और उसके बाद एक लोकतांत्रिक, कुछ नहीं, कोई एक्सरसाइज,
और इसमें कोई बहुत ज्यादा की मेहनत करनी पड़ती या न जाने कौन सा हिमालय का पर्वत या माउंट एवरेस्ट पर चढ़ना पड़ता।
मतलब सिर्फ रीच आउट करना था।
हाँ,
भाई आप राहुल गांधी से बात नहीं कर सकते थे, मल्लिकार्जुन खड़गे से बात करते,
राहुल गांधी तो संसद के सदस्य भी नहीं है।
सदस्य भी नहीं है, पार्टी के नेता हैं, मल्लिकार्जुन खड़गे विपक्ष के नेता भी हैं और Congress पार्टी के अध्यक्ष भी हैं।
हाँ,
इसके अलावा जो और विपक्ष के बड़े नेता हैं, शरद पवार या दूसरे, उन, उनके साथ बात की जा सकती थी और एक बेहतर तरीके से इस पूरे प्रोग्राम की रूपरेखा बनाई जा सकती थी। इसमें क्या दिक्कत थी? शिलापट पर लिख सकते थे कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के कार्यकाल में इस संसद भवन का निर्माण हुआ और इसके उद्घाटन के समय राष्ट्रपति, ये उपराष्ट्रपति, स्पीकर, ये लोग उपस्थित थे और उनके द्वारा शिला उद्घाटन हुआ। पूरा सबके नाम होते उसमें और सबका इतिहास में दर्ज होता, लेकिन वो नहीं हुआ और उसका नतीजा ये हुआ कि संसद में सिर्फ एक ही पक्ष था और विपक्ष।
और संसद दरअसल जनता की आवाज जहां गूंजती है वो देश का सबसे बड़ा मंच वही है।
और जो लोग बार बार विपक्ष के बहिष्कार पर सवाल उठा रहे हैं, इस देश में रामकृपाल जी तो गवाह हैं उस बात के, अभय जी भी गवाह हैं, वो दौर देखा है कि सामूहिक इस्तीफा दिया है विपक्ष ने लोकसभा से, भाई राजीव गांधी के कार्यकाल में।
यानी पूरे संसद को के उस समय के अस्तित्व को ही नकार के लिए इस्तीफा दिया था।
हम्म।
और BJP शामिल थी उसमें, सारे लोग शामिल थे। तो ऐसा नहीं कि विपक्ष ने कोई बहिष्कार करके, हाँ बहिष्कार की नौबत नहीं आनी चाहिए थी और ये ज़िम्मेदारी निश्चित रूप से पहले सत्ता पक्ष की थी।
और उसकी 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 विभत्स तस्वीर पहलवानों को जिस तरह से जंतर मंतर से हटाया गया है, तंबू उखाड़ कर फेंक दिए गए, वो एक प्रतिबिंब हमें इन तस्वीरों में दिखता है।
उसके बाद अगर विपक्ष ऐसा करता तो विपक्ष पर उंगली उठाई जाती। भाई ये तो अपने आप में बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है कि एक तरफ़ संसद के भीतर लोकतंत्र की चर्चा हो रही है, नए संसद भवन का उद्घाटन हो रहा है, प्रधानमंत्री जी अपने संबोधन में कह रहे हैं कि नया भवन जो है महिलाओं और युवाओं के लिए नए अवसर प्रदान करेगा, भारत को एक विकसित राष्ट्र बनाएगा, वहीं जंतर मंतर पर महिला पहलवानों के साथ इस तरह का व्यवहार हो रहा है।
ये कोई ऐसे ही साधारण लोग नहीं है, देश का मान सम्मान बढ़ाया है, मेडल लेकर आए हैं।
अब
धरने और प्रदर्शन बहुत होते हैं इस देश में और इस तरह की पुलिसिया कार्रवाई भी होती है, लेकिन आज का ही दिन और जंतर मंतर देश के दिल, दिल्ली के दिल में ये होते हुए 300-400 मीटर की दूरी नए संसद भवन के इमारत से।
देखिए, बेहतर होता कि एक दिन पहले केंद्र सरकार की कोई महिला मंत्री और चाहे मीनाक्षी लेखी जो स्वयं नई दिल्ली से सांसद भी है और मंत्री भी है, स्मृति नहीं, वो तो दिल्ली की है मीनाक्षी लेखी, इसलिए मैं कह रहा हूँ, और स्मृति ईरानी महिला कल्याण बाल विकास कल्याण मंत्री भी हैं, अगर जाके इन पहलवानों से बात कर लेती और ये कह देती कि भाई आपके जो कंसर्न है उनको हम एड्रेस करेंगे और आप चूंकि इतना बड़ा उत्सव हो रहा है, आप इससे जो है थोड़ा सा अपने को अब उठ जाइए, आपकी बात सरकार ने सुन ली है, तो क्या, और एफआईआर हो चुकी है, पूछताछ चल रही है, कार्रवाई चल रही है, तो मुझे भरोसा है हंड्रेड परसेंट सठ परसेंट कि पहलवान उनकी बात मान लेते हैं, क्योंकि पहलवान कोई किसी पार्टी की तरफ से धरना नहीं कर रहे हैं, लेकिन उनको कोई रीच आउट नहीं किया गया।
स्मृति ईरानी, निर्मला सीतारमन, हाँ, हम्म
और जैसा कि अभी अभय जी ने कहा या कि प्रवक्ताओं ने कभी इस पर इस सवाल को एड्रेस ही नहीं किया किसी बहस में, तो मुझे लगता है कि ये भी अपने आप में एक विडंबना है कि एक तरफ लोकतंत्र का उत्सव मनाया जा रहा है संसद भवन में और दूसरी तरफ जंतर मंतर में पहलवानों के साथ ये हो रहा हो, भी महिला पहलवानों के साथ। मैं तो कहता हूँ महिला पहलवान ना होती, आप तो कह रहे हैं पहलवान, साधारण व्यक्ति भी अगर बैठे होते, किसान मजदूर भी बैठे होते और उनके साथ ये हो रहा होता, वो भी उचित नहीं था। लोकतंत्र का मतलब लोकतंत्र है। और मैं आपको एक उदाहरण देता हूँ, याद करिए रामदेव जब रामलीला मैदान में बैठे हुए थे और उनके ऊपर लाठीचार्ज हुआ था, उसके बाद कितनी आलोचना हुई यूपीए सरकार की हुई थी, हम सब ने की थी, पूरे विपक्ष ने की थी, और उसका खामियाजा भी 2014 में कहीं ना कहीं भुगतना पड़ा उन सारे उसका।
हम्म
तो सरकारों को इस ध्यान देना चाहिए कि इस तरह की कार्रवाइयां लोकतंत्र में नहीं चलती हैं।
और आज का मौका तो, आज का दिन तो पावन दिन था, तारीखी दिन था। सुकेश, आप बीच में कुछ ऐड भी करना चाह रहे?
पा, पावन दिन में तो तमाम सारे लोगों के वो भी माफ कर दिए जाते हैं, गलतियां ही माफ कर दी जाती हैं।
बिल्कुल सुकेश।